एकीकरण पार्ट टू हो गया हमारा। इससे पहले एक पार्ट करवा चुका हूं मैं। देखो क्या हुआ था, राजस्थान का जब एकीकरण किया जा रहा था तो कुछ एक राजा महाराजा हैं जो अपना अलग खुद का एक स्टेट बनाना चाह रहे थे, यानी संघ बनाना चाह रहे थे। जैसे उदयभान सिंह जी खुद अपना एक संघ बनाना चाहते थे धौलपुर के महाराजा, ऐसे ही सेम जोधपुर के महाराजा हैं, वो भी अपना एक संघ बनाना चाह रहे थे। मेवाड़ वालों ने भी कोशिश की अपना संघ बनाने की, मालवा और गुजरात को मिला के। ठीक है, मालवा और गुजरात के जो क्षेत्र हैं इनके साथ कई बार वार्ता की। उधर से बीकानेर में शार्दुल सिंह थे, उन्होंने बहुत कोशिश की। हाँ, शार्दुल सिंह के बारे में और बाकी राजाओं के बारे में ये बोला जाता है कि ये अपने यानी अधिकारों को लेकर चिंतित थे कि हम भारत सरकार के या संघ में मिल जाते हैं तो हमारे अधिकार क्या होंगे, क्या हमसे हमारा राज्य पूरी तरीके से छीन लिया जाएगा, किसी प्रकार के कोई विशेष अधिकार राजाओं को दिए जाएंगे कि नहीं दिए जाएंगे। इसलिए राजाओं को चिंतित होना स्वाभाविक, राजाओं का चिंतित होना स्वाभाविक था, क्योंकि किसी समय उसी रियासत पर वो लोग 300, 400, 700, 800 सालों से राज करते आ रहे हैं और वो एक खाली मात्र एक हस्ताक्षर भर से भारत संघ में मिल जाएगा तो उनका वो राजपाट चला जाएगा। और उनको लेकर यही उनको यही चिंता थी अपने राज्य को लेकर, कहीं भारत सरकार हमको किसी प्रकार का कोई राज्य विशेष अधिकार देगी या नहीं देगी। तब देखो, जो राजस्थान का जो विलय किया गया था वो सात चरणों में किया गया था। उनका नाम और उनकी दिनांक मैंने आपको पिछली वीडियोज में बता पिछली वीडियो में बता दी थी। अगर आप हमारा पार्ट वन देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां जाकर पार्ट वन देख सकते हैं। ये राजस्थान के एकीकरण का पार्ट टू है। मैं कोशिश करूंगा कि इसी पार्ट में आज राजस्थान का एकीकरण खत्म कर दूं। ठीक है, अब शुरू करते हैं। देखो क्या हुआ था, मैंने आपको बताया कि उदयभान सिंह है जो धौलपुर के महाराजा हैं, जो धौलपुर के महाराजा कौन थे एकीकरण के समय? उदयभान सिंह थे। कौन थे? उदयभान सिंह जी थे। ठीक है, उदयभान सिंह ये अपना खुद का एक संघ बनाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने सबसे अंतिम में विलय पत्र पर हस्ताक्षर किए, सबसे अंत में।
जोधपुर के महाराजा कौन थे उस समय? जोधपुर के जो महाराजा थे, जोधपुर के महाराजा थे उस समय हनुमंत सिंह। कौन थे? हनुमंत सिंह थे। जोधपुर के महाराजा हैं जो खुद ब्रिटेन चले गए थे, ब्रिटेन चले, विदेश चले गए थे विलय पत्र के हस्ताक्षर करने की वजह से। ये नहीं चाहते थे जल्दी से विलय पत्र पर टालम टोल कर रहे थे, विलय पत्र पर हस्ताक्षर करने में टाल मटोल कर रहे थे। ठीक है, इसी प्रकार से बीकानेर के शासक थे। बीकानेर के शासक उस समय कौन थे? शार्दुल सिंह थे। इन्होंने सबसे पहले विलय पत्र पर हस्ताक्षर किए, लेकिन ये अपने अधिकारियों को, अधिकारों को लेकर चिंतित थे कि भारत सरकार है जो हमारे अधिकारों की रक्षा कर पाएगी या नहीं। ठीक है, तो इस प्रकार ये सब अपना अपना एक फर्स्ट में, शुरू में तो क्या अपना अपना ये संघ बनाना चाहते थे। ऐसे मेवाड़ महाराजा, मेवाड़ महाराजा थे उस समय भोपाल सिंह, महाराजा भोपाल सिंह थे। इन्होंने भी इसी संबंध में एक मीटिंग बुलाई जिसमें 22 राज्यों के राजा आए थे फर्स्ट कोशिश में। दूसरी बार फिर से कोशिश की इन्होंने, लेकिन किसी वजह से बातें नहीं बनना, बन पा रही थी। उसका मेन रीजन क्या था कि कोई भी महाराजा जो राजस्थान का दूसरे के अंडर में काम करना नहीं चाहता था। और इन्होंने तो, भोपाल सिंह जी ने तो बहुत अच्छा आइडिया भी दिया था कि ठीक है भाई, तुम अगर साथ काम नहीं करना चाहते हो तो एक टेन्योर बना लो, दो दो साल का, तीन तीन साल का, लेकिन कोई भी राजा इसके लिए सहमत नहीं हुआ। ठीक है, तो इसलिए रियासती विभाग का गठन किया गया भारत सरकार द्वारा कि ये किसी ना किसी तरीके से भारत संघ में इनका विलय हो जाए, ये पाकिस्तान में ना चले जाए। ठीक है, ये बातें मैं लास्ट में और बता दूंगा अच्छे से। अभी ये देख लीजिए, पहला हमारा कौन सा चरण था? पहला चरण था हमारा मत्स्य संघ। कौन सा चरण, चरण था? मत्स्य संघ। पहला चरण में मत्स्य संघ बनाया गया था। तो देखो कब बनाया गया था? 18 मार्च 1948 को। 18 मार्च 1948 को मत्स्य संघ बनाया गया। इसका बनाने के पीछे एक रीजन भी है। अलवर के महाराजा थे तेज सिंह। अलवर के महाराजा कौन थे? तेज सिंह। और इनके पीएम थे अलवर के खर्रे, इन दोनों को क्या है, महात्मा गांधी जी के जो हत्या कर दी गई थी उसके षड्यंत्र में इन दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया था। जब इन दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया तब अलवर पर किसी का शासन नहीं रहा, तो इनको अलवर को क्या कर लिया गया, भारत में मिला लिया गया। ठीक है, ऐसे दूसरी ओर थी एक भरतपुर रियासत। कौन सी थी? भरतपुर। और भरतपुर रियासत है जो उत्तर प्रदेश के टच में पड़ती थी। तो जब देश का बंटवारा हो रहा था उस समय क्या हुआ कि हिंदू मुस्लिम सांप्रदायिक दंगे हैं जो भरतपुर के अंदर जोर शोर पकड़ लिए थे। तो भारत सरकार ने, यहाँ के महाराजा थे उस समय ब्रजेंद्र सिंह। कौन थे यहाँ के महाराजा? ब्रजेंद्र सिंह। भरतपुर के महाराजा कौन थे? ब्रजेंद्र सिंह। इनको भारत सरकार ने बोला कि भाई सांप्रदायिक दंगों को तुम कंट्रोल करो, लेकिन ये उस समय सांप्रदायिक दंगों को कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे। तो भारत सरकार ने क्या किया, इनका प्रशासन इनसे छीन के भारत सरकार ने खुद अपने अंडर में ले लिया। तो इस प्रकार से दो रियासत तो भारत संघ को ऐसे ही मिल गई, रियासत विभाग को। जब दो रियासतें मिल गई तो इन्होंने सोचा एक करौली और धौलपुर को और मिला लेते हैं। ठीक है, किसको? करौली और धौलपुर को। अब करौली और धौलपुर को किस प्रकार से मिलाया गया देखो, करौली और धौलपुर को किस प्रकार से मिलाया गया देखो। करौली के उस समय धौलपुर को, धौलपुर के उस समय जो महाराजा थे वो कौन थे? अभी मैंने आपको बताया धौलपुर के महाराजा थे उस समय उदयभान सिंह जी। कौन थे? उदयभान, महाराजा उदयभान सिंह जी, महाराज, महाराजा उदयभान सिंह जी। ये अभी वसुंधरा राजे जी उस समय वस, उदयभान सिंह जी क्या हैं, हमारे राजस्थान की एक बहुत बड़ी नेता है, राजनीतिक, राजनीतिक चेहरा है। कौन? वसुंधरा राजे। वसुंधरा राजे के ससुर थे उदयभान सिंह जी। कौन थे? वसुंधरा राजे के ससुर थे। तो देखो अभी उदयभान सिंह जी को, अभी देखो उदयभान सिंह जी को भारत संघ द्वारा क्या बोला गया कि भाई तुमको हम क्या करेंगे, मत्स्य संघ का क्या बना देंगे, राजा, राज प्रमुख बना देंगे तुमको। क्या बना देंगे? राज प्रमुख। तो इन्होंने पूछा राज प्रमुख क्या होता है, तो इन्होंने बोला सभी राजाओं का प्रमुख आपको बना दिया जाएगा। किसको? उदयभान सिंह जी को। तो इनको राज प्रमुख का पद दिया गया। ऐसे ही करौली के उस समय राजा थे, करौली पे उस समय यादव वंश का राज था। वो यादव वंश के राजा कौन थे? गणेश पाल।
गणेश पाल यादव, ठीक है, या गणेश पाल देव, उस समय यहाँ के शासक थे। इनको बोला गया कि भाई तुमको, तुम मत्स्य संघ में यदि शामिल होगे तो तुमको क्या बना दिया जाएगा? उपराज प्रमुख। क्या बना दिया जाएगा? उपराज प्रमुख। तो इनको उपराज प्रमुख के पद का लोभ लालच दिया गया, ठीक है। इस प्रकार से अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर और नीमराना को मिलाया गया। अभी देखो कोई पूछ लेता है आपसे, क्या पूछ लेता है कि मत्स्य संघ में कौन कौन सी रियासतें का, रियासतों का विलय किया गया। तो देखो मत्स्य संघ में, मत्स्य संघ, मत्स्य संघ में टोटल चार रियासत और एक ठिकाना को शामिल किया गया था, ठीक है। तो चार रियासतें कौन कौन सी थी? देखो ए, बी, सी, डी, ठिकाना एन, ठीक है। ए अलवर, बी भरतपुर, सी करौली। इसका सी का ध्यान रखना, क्वेश्चन में हमेशा ऑप्शन में दिया जाएगा कोटा, तो ज्यादातर लोग या जो भी अभ्यर्थी हो कोटा करके आ जाते हैं। कोटा नहीं था वो करौली था। सी से करौली बनेगा, डी से धौलपुर। क्वेश्चन आएगा निम्न में से मत्स्य संघ में कौन शामिल नहीं था, तो करौली की जगह किसको देगा? कोटा को देगा, ठीक है। एन से नीमराना, नीमराना क्या था? ठिकाना था। किनका ठिकाना था? ये चौहानों का ठिकाना था, ठीक है। देखो अलवर का शासक कौन था? तेज सिंह। भरतपुर का कौन था? ब्रजेंद्र सिंह। करौली का गणेश पाल। धौलपुर का कौन था? उदयभान सिंह जी। मैं इनको दो बार इसलिए बता रहा हूं कि इनमें से पूछा जाता है कि अलवर के राजस्थान में एकीकरण के समय अलवर का शासक कौन था, तो आपको बताना तेज सिंह। नीमराना का कौन था? राव राजेंद्र सिंह। ये मैं पहले तुमको बता चुका हूं, ठीक है। इनका थोड़ा ध्यान रखना, ज्यादातर पूछा जाता है अलवर का, भरतपुर का, करौली का, धौलपुर का। उदयभान सिंह है ये, ठीक, उदयभान सिंह, ये थोड़ा ध्यान रखना। अभी देखो <clears throat> राज प्रमुख किसको बनाया गया? देखो अभी राज प्रमुख को छोड़ दो एक बार, दूसरे तरीके से बता। देखो राजधानी मत्स्य संघ का निर्माण कर लिया गया, तो राजधानी किसको बनाई गई? राजधानी किस रियासत को बनाया गया? तो राजधानी बनाया गया अलवर को। राजधानी किसके खाते में गई? अलवर के खाते में, ठीक है।
और प्रधानमंत्री किसको बनाया गया? प्रधानमंत्री भी अलवर से ही थे। कौन थे? प्रजामंडल आंदोलन के एक नेता थे जिनका नाम था बाबू शोभाराम कुमावत। शोभाराम कुमावत, शोभाराम कुमावत को क्या बनाया गया? प्रधानमंत्री बनाया गया। ठीक है, प्रधानमंत्री किसको बनाया गया? शोभाराम कुमावत को। शोभाराम के नाम पे अलवर में कॉलेज भी है, B S A R, Babu Shobharam arts college. ठीक है, इसका ध्यान रखना। देखो, प्रधानमंत्री शोभाराम कुमावत को कहाँ से थे? अलवर से थे। ठीक है, राजधानी भी किसको बनाया गया? अलवर को बनाया गया। अभी देखो, उप प्रधानमंत्री, उप प्रधानमंत्री किसको बनाया गया? प्रधानमंत्री अलवर से ले लिया, उप प्रधानमंत्री दो को बनाया गया। ठीक है, दो आदमी कौन कौन थे? तो दो आदमी थे, एक तो थे जुगल किशोर चतुर्वेदी, जुगल किशोर चतुर्वेदी, चतुर्वेदी, इनको क्या बनाया गया? उप प्रधानमंत्री। ठीक है, इनको क्या बोला जाता है? जुगल कुश, जुगल किशोर चतुर्वेदी को जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू भी इनको बोला जाता है, राजस्थान का जवाहरलाल नेहरू किनको बोला जाता है? युगल किशोर चतुर्वेदी को। युगल लिखो चाहे जुगल लिखो, ठीक है। एक और बनाया गया था उप प्रधानमंत्री, वो किसको बनाया गया था? वो बनाया गया था, एक यादव थे, गोपीलाल यादव। गोपीलाल यादव का संबंध कहाँ से है? उप प्रधानमंत्री। दो उप प्रधानमंत्री बनाए गए थे। इनका संबंध है भरतपुर से, गोपीलाल यादव, गोपीलाल यादव। ठीक है, तो ये तीनों आपको याद रखना है। कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है गोपीलाल यादव का संबंध कहाँ से है, तो भरतपुर से, ध्यान रखना इस चीज को। ठीक है, उसके अलावा एक मंगल सिंह थे, इनको भी मंत्रिमंडल में शामिल किया गया था, मंगल सिंह, इसको पूछा गया है। ठीक है, इसको उतार लो या स्क्रीनशॉट ले लो। अब आगे बढ़ते हैं, राजधानी हो गया। ठीक है, उद्घाटनकर्ता, उद्घाटनकर्ता कौन थे? मत्स्य संघ के उद्घाटनकर्ता, उद्घाटनकर्ता, उद्घाटनकर्ता थे N V Gadgil, N V Gadgil.
ये उस समय भारत सरकार में मिनिस्टर थे। एन वी गाडगिल भारत सरकार में क्या थे? मिनिस्टर थे। इन्होंने मत्स्य संघ का क्या किया था? उद्घाटन किया था। कहाँ किया था? लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर में। लोहागढ़, लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर में। कहाँ है लोहागढ़ दुर्ग? भरतपुर में। यहाँ पर इसका उद्घाटन समारोह हुआ था भरतपुर के अंदर। ठीक है, इसमें एक चीज और महत्वपूर्ण है, उस समय मत्स्य संघ की आय क्या थी? मत्स्य संघ की आय थी 1.84 करोड़ या एक सौ चौरासी लाख। ठीक है, जनसंख्या कितनी थी? जनसंख्या अभी तक पूछी तो नहीं गई है, लेकिन फिर भी लिख लीजिए। जनसंख्या उस समय थी इसकी 18.38 लाख। कितनी थी? 18.38 लाख। ठीक है, ये जनसंख्या थी। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। आगे बढ़े। अब यहाँ पे आपका पहला चरण कंप्लीट हो गया। इसमें एक चीज और लिख लेना, जो मत्स्य संघ जो नाम दिया गया था इसको, मत्स्य संघ किसकी सिफारिश पे नाम दिया गया था, ये भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया। के एम मुंशी, के एम मुंशी, के एम मुंशी की सिफारिश पर कन्हैयालाल माणिकलाल मुंशी इनका पूरा नाम था। ठीक है, इनकी सिफारिश पे क्या दिया गया था? मत्स्य संघ नाम दिया गया था इनकी सिफारिश पे। ठीक है, आगे बढ़े। अब देखो दूसरा चरण, पहला चरण हो गया मत्स्य संघ, अब देखो दूसरा चरण। दूसरा चरण का क्या नाम था? पूर्वी राजस्थान। पूर्वी राजस्थान, पूर्व राजस्थान बोलो या पूर्वी राजस्थान बोलो। ठीक है, वो 18 मार्च इसके मत्स्य संघ के 7 दिन बाद यानी 25 मार्च को, 25 मार्च 1948 को क्या बनाया गया था? 1948 को पूर्वी राजस्थान। अब देखो पूर्वी राजस्थान इसका नाम किस लिए दिया गया? पूर्वी राजस्थान इसलिए दिया गया जितनी रियासतें राजस्थान के पूर्व में पड़ती थी, यानी पूर्व दिशा में पड़ती थी, इधर की साइड में पड़ती थी, वो सबको इसमें मिलाया गया था, इसलिए इसका नाम क्या दिया गया? पूर्व राजस्थान या पूर्वी राजस्थान। अभी देखो इसके अंदर 9 रियासतें, कितनी रियासतें? 9 और एक ठिकाना, 9 रियासतें और एक ठिकाना, टोटल 10 को मिलाया गया था। ठीक है, प्लस एक ठिकाना। ठीक है, रियासत कितनी थी? 9 और ठिकाना 1।
ठीक है, अब देखो रियासतें कौन कौन सी थी, रियासतें पूर्वी राजस्थान में कौन कौन सी थी, देखो लिखो नौ रियासतें। पहला, पहला आप लिखो नीचे से डूंगरपुर, वागड़ की लिख लो पहले, डूंगरपुर। दूसरा बांसवाड़ा, बांसवाड़ा। तीसरा प्रतापगढ़, तीसरा प्रतापगढ़। ठिकाना भी इसी का ही था, वागड़ क्षेत्र का ही। कौन सा था? कुशलगढ़। इसको मैं यही लिखवा देता हूँ, कुशलगढ़, कुशलगढ़। इसको लिख लो नोट डाल के ठिकाना, क्योंकि दस हो जाएगा ना काउंटिंग में। पांचवा, अब देखो हाड़ौती क्षेत्र की कोटा, ठीक है, बूंदी, कोटा, बूंदी, झालावाड़, कोटा, बूंदी, झालावाड़, ठीक है। अब बच गई दो छोटी, किशनगढ़, दो छोटी रियासतें, किशनगढ़। एक कौन सी बची? एक शाहपुरा छोटी रियासत। अब ये काउंटिंग में दस इसलिए हो रही है, ठिकाना का नाम मैंने वहीं लिख दिया था। उसके अलावा बच गई एक मात्र मुस्लिम रियासत, कौन सी थी? टोंक। ठीक है, हो गए। आप स्क्रीनशॉट ले लो अभी। अब इसमें देखो, इसमें थोड़ा लिख लेना टोंक, ब्रैकेट में इसका लिख लेना एकमात्र मुस्लिम रियासत। कभी कभी कांस्टेबल वगैरह हम पूछ लेते हैं, एकमात्र मुस्लिम रियासत, मुस्लिम रियासत थी ये, ठीक है। सबसे छोटी कौन सी थी? सबसे छोटी थी शाहपुरा, ठीक। हाँ, वो मैं एक लास्ट में एक नोट डलवा के लिखवा दूंगा, सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी आपको, ठीक है। अब ये रियासतों का विलय तो कर दिया, लेकिन अब झगड़ा तो होगा। किसी को प्रधानमंत्री बनना है, किसी को राज प्रमुख बनना है, किसी को उपराज प्रमुख बनना है। तब उनको राज प्रमुख, किसी को पद का लालच दे के उसको मिलाया गया, किसी को प्रधानमंत्री का लालच दे के उसकी रियासत को मिलाया गया, किसी को उप राज प्रमुख बना के इनको रियासतों को मिलाया गया। बिना लोभ लालच के ना तो आज तक देश के शासक माने हैं और ना नेता माने हैं, तो कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा उनको। अभी देखो, हाँ, यहाँ का जो प्रधानमंत्री बनाया गया था, प्रधानमंत्री देखो गोकुल लाल असावा, क्या नाम था? गोकुल लाल असावा। ये भी प्रजामंडल आंदोलन से जुड़े हुए नेता थे। और दूसरी चीज, ये शाहपुरा किशनगढ़ में इन्होंने सबसे पहले जिम्मेदार सरकार की इन्होंने स्थापना करवा चुके थे। किशनगढ़ और शाहपुरा के राजाओं द्वारा क्या करवा चुके थे? जिम्मेदार प्रशासन का ये वो करवा चुके थे, स्थापना करवा चुके थे। तो सभी लोगों ने बोला भाई प्रधानमंत्री के लिए सबसे अच्छा चेहरा कौन सा रहेगा? गोकुललाल असावा रहेगा। अभी देखो, कोटा के राजा थे, महाराजा थे भीम सिंह, उनको क्या बनाया गया? राज प्रमुख। क्या बनाया गया? राज प्रमुख। किसको बनाया गया राज प्रमुख? किसको बनाया गया? कोटा के महाराजा भीम सिंह को। महाराजा भीम सिंह को क्या बनाया गया? कहाँ के थे? कोटा के थे। इनको बना दिया गया राज प्रमुख। ठीक है, उसके अलावा उपराज प्रमुख कहाँ किसको बनाया गया? महारावल लक्ष्मण सिंह को। उपराज प्रमुख किसको बनाया गया? उपराज प्रमुख महारावल लक्ष्मण सिंह को। ये कहाँ के थे? ये डूंगरपुर के थे लक्ष्मण सिंह। इनको क्या बनाया गया? उपराज प्रमुख बनाया गया। ठीक है, प्रधानमंत्री गोकुललाल असावा हो गए। राज प्रमुख किसको बना दिया गया? कोटा महाराजा भीम सिंह को। उपराज प्रमुख लक्ष्मण सिंह डूंगरपुर के शासक थे, उनको क्या बना दिया गया? उपराज प्रमुख बना दिया गया। ठीक है, बढ़े आगे। अब देखो, राजधानी किसको बनाया गया? तो राजधानी उस समय कोटा को बनाया गया। किसको बनाया गया? राजधानी कोटा को बनाया गया। राजधानी कोटा को बनाया गया क्योंकि कोटा उस समय ठीक ठाक अच्छा खासा बड़ा था आसपास के एरिया में, और सुविधाएं भी कोटा में ज्यादा थी। राजधानी कोटा और उद्घाटन भी, उद्घाटन भी कहाँ किया गया? उद्घाटन भी कोटा के अंदर ही किया गया। कोटा में क्या किया गया? उद्घाटन किया गया। और उद्घाटनकर्ता कौन थे? उद्घाटनकर्ता जो मत्स्य संघ के थे एनवी गाडगिल साहब, वही कौन थे? उद्घाटनकर्ता थे एनवी गाडगिल। ठीक है, यही क्या थे? उद्घाटनकर्ता थे। ठीक है, ये आप इसको उतार लो अभी।
देखो इसमें एक चीज और लिख लेना, नोट कर लेना। एक बांसवाड़ा के शासक थे, बांसवाड़ा के, बांसवाड़ा का शासक उस समय कौन था एकीकरण के समय? चंद्रवीर सिंह थे, महाराजा महारावल चंद्रवीर सिंह जी। विलय पत्र पर सॉरी हस्ताक्षर कर रहे थे तो ये बोले ऐसा मुझे ऐसा लग रहा है, यानी इनको ऐसा लगा कि जैसे मैं अपनी डेथ वारंट पर साइन कर रहा हूँ। चंद्रवीर सिंह जी ने क्या कहा कि मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं अपने स्वयं के डेथ वारंट पर साइन कर रहा हूँ, स्वयं के डेथ वारंट पर, स्वयं के डेथ वारंट पर साइन कर रहा हूँ, स्वयं के डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ। विलय पत्र पर हस्ताक्षर करते हुए उन्होंने ऐसा कहा था। हाँ, दुख तो हुआ ही होगा, दुख हुआ तभी तो उन्होंने ऐसा बोला कि देखो आय, आय थी भाई 2.6 करोड़, ठीक है, 2.6 करोड़। और जनसंख्या कितनी थी? जनसंख्या, जनसंख्या थी 23.05 लाख। कितनी थी? 23.05 लाख। ठीक है, याद रहे तो कर लेना, नहीं रहती है तो कोई बात नहीं। ठीक है, आगे बढ़े, तीसरा चरण देखो। तीसरे चरण में कुछ नहीं करना है। तीसरा चरण कौन सा था? संयुक्त राजस्थान। कौन सा था? संयुक्त राजस्थान। इसमें कुछ नहीं करना, दूसरे चरण में उदयपुर को ऐड कर देना। क्या करना है? दूसरे चरण में, दूसरे चरण में उदयपुर को ऐड कर देना है। उदयपुर को ऐड कर दिया गया, इसलिए इसको क्या बोला गया? संयुक्त राजस्थान। ठीक है, अब उदयपुर को जब सम्मिलित किया गया है तो उदयपुर का तो गौरवशाली इतिहास रहा है हमारे राजस्थान का। तो अभी राज प्रमुख किसको बनाया जाएगा? राज प्रमुख वहां के शासक को बनाया जाएगा। यहाँ के शासक कौन है? देखो, लिखो राज प्रमुख। यहाँ के शासक थे महाराजा भूपाल सिंह। कौन थे? महाराजा भूपाल सिंह। कौन थे? महाराजा, यहाँ लिख लेना महाराजा भूपाल सिंह। कौन थे? महाराजा भूपाल सिंह। इनको क्या बनाया गया? राज प्रमुख बनाया गया। अभी उपराज प्रमुख किसको बनाया जाएगा? तो कोटा वाले नाराज हो जाएंगे भाई, तो इसलिए उपराज प्रमुख किसको बनाया गया?
उपराज प्रमुख बनाया गया भीम सिंह को, ठीक है, कोटा के राजा भीम सिंह जी को। संयुक्त राजस्थान का डेट आपको मालूम है, निर्माण की डेट आपको मालूम होगा ही, 18 अप्रैल 1948। आपको ट्रिक से भी बताया था मैं, 18 25 18, एक महीने बाद ही मिला लिया था इसको संयुक्त मत्स्य संघ के एक महीने बाद। ये तो 23 मार्च को बोले थे फोन करके, ठीक है। महाराजा यहाँ के भोपाल सिंह जी हैं जो जवाहरलाल नेहरू को फोन करके बोले कि हमें भी राजस्थान संघ में मिला दिया जाए। कितने को? 23 मार्च 1948 को। लेकिन उस समय क्या है कि 25 मार्च है जो उदयपुर के, सॉरी कोटा के अंदर उद्घाटन इनका फिक्स कर दिया गया था, तो इस वजह से इनको फिर एक महीने का इंतजार करना पड़ा, ठीक है। तो इनको फिर कब मिलाया गया? 18 अप्रैल 1948 में मिलाया गया। अब देखो प्रधानमंत्री किसको बनाया गया, अभी एक बार इसको लिख लो, या स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। अभी देखिए उदयपुर राज्य जब राजस्थान के अंदर मिला है तो उद्घाटन करने वाला भी कोई बड़ा ही आदमी आएगा। क्यों आएगा उसका कारण आप सबको पता है। इसमें एक से एक बड़े राजा पैदा हुए, तो इनका इतिहास भी गौरवशाली रहा। उदयपुर राज्य से तो हमारा खुद का सीना गर्व से चौड़ा हो जाता है। तो उद्घाटन करने कौन आए? उद्घाटन करता देखो अभी, उद्घाटन करता खुद प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू आए। देखो उदयपुर के शामिल होने कौन आए? खुद प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी आए, ठीक है, नेहरू आए, उस समय के पीएम थे, ठीक। और उद्घाटन कहाँ किया गया? राजधानी भी किसको बनाया गया? उदयपुर को। किसको राजधानी बनाया गया? उदयपुर को। किसको बनाया गया? उदयपुर को, ठीक है। और प्रधानमंत्री किसको बनाया गया? प्रधानमंत्री बनाया गया माणिक्यलाल, माणिक्यलाल वर्मा को। किसकी सिफारिश पर? जवाहरलाल नेहरू की सिफारिश पर। तो तीसरे चरण का प्रधानमंत्री कौन था? माणिक्यलाल वर्मा। ये जितने नेता हैं जो कहाँ से निकले थे? प्रजामंडल आंदोलन से निकले थे ये सब, ठीक है। बस इतनी बातें विशेष हैं संयुक्त राजस्थान। इसमें एक चीज और ध्यान रखना, प्रिवी पर्स दी जाती थी भारत सरकार द्वारा। उस समय किसी भी देशी रियासत के एकीकरण पर क्या दिया जाता था? Privy purse. तो महाराणा ने मांग की थी बीस लाख रुपए की, यानी पेंशन की। आप इसको समझ लो, पेंशन कितने की मांग की थी? तीन कंडीशनें रखी थी। एक क्या थी? बीस लाख रुपए पेंशन के रूप में देगी भारत सरकार। दूसरी कंडीशन क्या थी कि यहाँ का जो राजस्थान का जो भी राज प्रमुख होगा वो वंशानुगत होगा, और कौन बनेगा? मेवाड़ से बनेगा, यानी उदयपुर से बनेगा। तीसरी कंडीशन क्या थी कि उदयपुर क्या रहेगी? राजधानी रहेगी। राजधानी क्या रहेगी? उदयपुर रहेगी। ये तीन कंडीशन भारत सरकार को माननी पड़ी थी। राजधानी क्या रहेगी? उदयपुर रहेगी। तब उदयपुर का हमारे राजस्थान में विलय किया गया इन तीन कंडीशनों के आधार। पहली क्या थी कि पेंशन के रूप में बीस लाख रुपए दिए जाएंगे, राज प्रमुख का पद वंशानुगत होगा और राजधानी क्या रहेगी? उदयपुर रहेगी। ठीक है, अब अगला कौन सा है? चरण नंबर चार। चरण चार कौन सा है? वृहद राजस्थान। ठीक है, ये कल पढ़ेंगे अभी।